कालीन भैया का भौकाल गजब है। फिलहाल उसे बलात्कार के आरोप में 15 साल की सजा और 10,000 रुपए का जुर्माना हो चुका है। लेकिन आप अपने दिमाग पर जोर न देते हुए केवल आप इतना विचार कीजिए कि पुलिस किसी व्यक्ति को पकड़ने के लिए पूरी तैयारी कर चुकी हो, अपनी जान हथेली पर लेकर उस व्यक्ति को पकड़ने ही वाली हो, इसी समय अचानक एक व्यक्ति ऐसा सामने आ जाए जो उस व्यक्ति का हाथ पकड़े और पुलिस के सामने से साफ बचा कर ले जाए, तो समझ लीजिए कि बचाने वाले का भौकाल टाइट है। पुलिस भी चुपचाप खड़ी देखती रह जाएगी। तब इसे आप क्या कहेंगे? उस व्यक्ति को बचाने वाला और कोई नहीं बल्कि उस राज्य का पूर्व मुख्यमंत्री हो तो डेफिनेटली पुलिस के भी हाथ बंधे रहते हैं, कानून के मुंह पर ताले लग जाते हैं और यह बात साबित हो जाती है कि आरोपी को पकड़ने वाली पुलिस से बचाने वाला मुलायम ज्यादा बड़ा है। तो कुछ ऐसा था उस व्यक्ति का कनेक्शन और अब एक एक्स सीएम के लिए इतनी इंपॉर्टेंस रखता था। ये तो आप इस इंसिडेंट से समझ गए होंगे, लेकिन अगर आप ऊपर के घटनाक्रम के दोनों कैरेक्टर को नहीं समझ पाए हैं तो चलिए हम आपको बता ही देते हैं। उस व्यक्ति को बचाने वाले थे उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव, जबकि वो अपराधी और कोई नहीं पूर्वांचल में कालीन भैया के नाम से फेमस नेता और गैंगस्टर vijay mishra था। उत्तर प्रदेश के पूर्वांचल में स्थित भदोही जिला एक ब्राह्मण बाहुल्य इलाका माना जाता है। कभी यह जिला अपने कालीन के व्यवसाय के लिए जाना जाता था। इसके बाद कालीन भैया ने अपने भयानक कारनामों से उसे फेमस कर दिया। माथे पर बड़ा सा टीका, चेहरे पर बड़ी बड़ी रौबदार मूछें, बदन के पहनावे में कुर्ता और धोती। उसकी आवाज में जितना रौब था उसका अंदाज इतना ही बेखौफ था, लेकिन जरूरत पड़ने पर पाला बदलने में वो देर भी नहीं करता था। उसकी खुफिया तंत्र इतना मजबूत था कि पुलिस के पहुंचने की सूचना उसे पहले से ही मिल जाती थी। वो या तो मौके से भाग जाता था या फिर मौके पर ही अपनी डिफेंसिव स्ट्रेटेजी तैयार करके उसे इंप्लीमेंट भी कर लेता था। उसे कालीन भैया के नाम से भी बुलाया जाता था, लेकिन उसका असली नाम था vijay mishra. क्राइम और पॉलिटिक्स का एक ऐसा कॉकटेल जिसने उसे उस समय के यूपी के हर एक अपराधी से अपने बराबर कनेक्शन बनाए रखे थे। मौका पड़ने पर उसने सिटिंग मिनिस्टर को भी नहीं छोड़ा। मायावती के मुख्यमंत्री रहते हुए वो उनसे सीधे सीधे भिड़ गया। भदोही जिला की ज्ञानपुर विधानसभा का इतिहास रहा है कि कोई भी व्यक्ति लगातार दो बार विधायक नहीं रहा, लेकिन कालीन भैया को लोगों ने इतना पसंद किया कि वो दो बार नहीं बल्कि पूरे चार बार इस सीट से चुनाव जीत गया। कालीन भैया की कहानी शुरू होती है 90 के दशक से। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज और बनारस के बीच मौजूद भदोही जिला अपने अगल बगल के इन दोनों जिलों में होने वाली हलचल से अछूता नहीं रहा। फिर वो उठापटक चाहे राजनीतिक हो या फिर अपराध जगत से जुड़ी हो। 90 के दशक में कांग्रेस के नेता कमलापति त्रिपाठी का अच्छा वर्चस्व हुआ करता था। वो ग्राउंड स्तर पर किसी ऐसे व्यक्ति की तलाश कर रहे थे जिसके भीतर राजनीति में लंबी रेस का घोड़ा बनने की काबिलियत हो। इसी समय राजनीति का कहकरा पड़ रहे vijay mishra अपने क्षेत्र में ब्लॉक प्रमुख बनने के लिए अपनी पूरी काबिलियत और कुव्वत को आजमा चुके थे। कमलापति त्रिपाठी vijay mishra पर खास नजर बनाए हुए थे। वो vijay mishra की दबंगई और बाहुबल को परख रहे थे।
जौनपुर, मिर्जापुर, प्रतापगढ़ भदोही के सराउंडिंग जिले हैं, जहां होने वाली हर तरीके की राजनीति किया क्रीम से रिलेटेड एक्टिविटी का असर भदोही जिले में भी होता है। भदोही जिला कालीन के व्यापार के लिए जाना जाता है। यहाँ का कालीन पूरी दुनिया में फेमस है। कालीन का व्यापार उत्तर प्रदेश की सीमा से निकलकर मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र जैसे राज्यों में भी फैल गया था। यहाँ से जाकर लोग वहां भी अपने इस व्यापार को एस्टैब्लिश कर चुके थे। ब्राह्मणों के बीच vijay mishra की काफी अच्छी पहुंच थी। 1990 में ब्लॉक प्रमुख के चुनाव की जीत vijay mishra की झोली में आ गई। इस जीत ने कमलापति त्रिपाठी को इतना खुश कर दिया कि उन्होंने vijay mishra को राजीव गांधी से मिलवा दिया। पहनावे से साधारण सा नजर आने वाला vijay mishra शक्ल से बाहुबली छवि वाला लगता था। वो हमेशा अपने साथ हथियारबंद लोगों को सुरक्षा में तैनात रखता था। आने वाले 10 सालों तक vijay mishra इसी क्षेत्र में ब्लॉक प्रमुख बना रहा और इसी दौरान उसने अपना राजनीतिक वर्चस्व बढ़ाना शुरू किया। इसके बाद इसी क्षेत्र की ज्ञानपुर विधानसभा से वो विधायक का चुनाव लड़ने के सपने देखने लगा। इधर भदोही जिले में एक जिला पंचायत अध्यक्ष हुआ करते थे शिवकर्ण यादव। एक बार शिवकर्ण यादव की जुबान मुलायम सिंह यादव को लेकर कुछ ज्यादा ही चल गई। इससे मुलायम सिंह यादव का ईगो हर्ट हो गया। अब वो किसी भी कीमत पर शिवकर्ण से बदला लेना चाहते थे। वो उसे ब्लॉक प्रमुख के पद से हराकर बाहर निकालना चाहते थे और उन्हें अपने लिए किसी एक ऐसे आदमी की तलाश थी जो उनका ये काम कर सके। इधर vijay mishra को भी किसी ऐसे व्यक्ति की तलाश थी जो राजनीति के क्षेत्र में उसका साथ दे और वो विधायक बन सके। दोनों की तलाश एक दूसरे पर खत्म हुई और इसके बाद शिवकरण यादव से बदला लेने की स्क्रिप्ट लिखी गई। vijay mishra ने मुलायम सिंह से वादा किया कि वो शिवकरण यादव को धूल चटा देगा। अगले जिला पंचायत के चुनाव में vijay mishra के कहने पर मुलायम सिंह यादव ने उसे जिला पंचायत के 3 टिकट दिए और तीनों पर ही उसके आदमियों ने जीत दर्ज की। मुलायम सिंह यादव ने vijay mishra के वर्चस्व को स्वीकार कर लिया। अब भदोही की ज्ञानपुर विधानसभा सीट से vijay mishra के विधायक बनने का रास्ता खुल चुका था। साल 2002 के यूपी विधानसभा चुनाव में मुलायम सिंह यादव ने समाजवादी पार्टी की ज्ञानपुर सीट vijay mishra को दी, लेकिन इसके साथ ही ये शर्त भी रख दी कि हंडिया, भदोही और मिर्जापुर सीट पर भी vijay mishra को समाजवादी पार्टी के उम्मीदवारों को सपोर्ट करना होगा और उन्हें जितवाना होगा। इतना ही नहीं, भदोही लोकसभा सीट पर भी समाजवादी पार्टी के उम्मीदवार को सपोर्ट करना होगा। vijay mishra ने ज्ञानपुर विधानसभा सीट से अपना चुनाव तो जीता, साथ ही समाजवादी पार्टी के सभी उम्मीदवारों को भी जितवा दिया। मुलायम सिंह ने उन्हें जो टास्क दिया था वो उन्होंने पूरा कर दिया। इसके बाद समाजवादी पार्टी की टिकट पर ही vijay mishra ने साल 2007 और 2012 का भी विधानसभा चुनाव जीता और विधायक बने रहे। साल 2017 में akhilesh yadav ने vijay mishra का टिकट काट दिया। उस समय vijay mishra जेल में था। जब उसे यह पता चला कि उसे समाजवादी पार्टी से टिकट नहीं मिली है तो उसने निषाद पार्टी से ज्ञानपुर विधानसभा की टिकट हासिल कर ली, चुनाव लड़ा और जीत भी गया।
ऐसा पहली बार हुआ था कि भदोही जिले से कोई व्यक्ति लगातार 4 बार विधायक बना हो। यदि उसकी 3 बार की जीत के बारे में यह कहा जाए कि वो समाजवादी पार्टी के वोट बैंक का रिजल्ट थी, तो चौथी बार की जीत में उसका खुद का वर्चस्व था। दरअसल इसकी अपनी एक बाहुबली वाली छवि थी और यही इमेज इसके चुनाव में इसके काम आई। वो कमलापति त्रिपाठी का चेला था, राजनीति का पाठ उसने उसी से पढ़ा था। यही वजह थी कि ब्लॉक प्रमुख के चुनाव से लेकर 4 बार विधायक रहने तक हर चुनाव उसने पूरी दबंगई के साथ जीता। इसके बारे में कहा जाता है कि वो बहुत ही मूडी किस्म का बाहुबली था। जरूरत पड़ने पर किसी के साथ कनेक्शन बनाकर अपना काम निकाल लेता था। अगर जरूरत ना हो तो सीधे सीधे मुख्यमंत्री को भी आंखें दिखाने से बाज नहीं आता था। उसकी अपनी नेटवर्किंग पुलिस के खुफिया तंत्र पर भी ज्यादा तेज चलती थी। पुलिस की हर एक हरकत पर उसकी नजर रहती थी। अगर उसे यह अंदेशा हो जाए कि पुलिस उसे पकड़ने के लिए आ रही है तो वो पुलिस से बचने के लिए अपना पैंतरा पहले से तैयार रखता था। 2005 में vijay mishra की पत्नी रामलली मिश्रा जिला पंचायत का चुनाव जीत गई। समाजवादी पार्टी में vijay mishra की दाल अच्छी तरह से गल रही थी, लेकिन फिर भी उसे एक बात बुरी तरह अखर रही थी। उसका कहना था कि नेताजी उसे बहुत मानते हैं, समाजवादी पार्टी में उसका काफी मान सम्मान होता है, लेकिन फिर भी समाजवादी पार्टी में काम करने का एक ही मतलब है कि नेताजी के द्वारा नियुक्त किए गए यादवों के अंदर में रहकर ही काम करना होता था। मुलायम सिंह यादव और vijay mishra को लेकर एक किस्सा काफी फेमस हुआ। ये वो समय था जब सूबे में बहुजन समाजवादी पार्टी की सरकार थी और बहन जी यानी कि मायावती मुख्यमंत्री का पद संभाल रही थी। ये घटना साल 2009 की है, जब फरवरी 2009 में उत्तर प्रदेश के भदोही में विधानसभा उपचुनाव होने वाले थे। बहुजन समाज पार्टी ने अपना कैंडिडेट खड़ा किया था और मुख्यमंत्री मायावती चाहती थी किसी भी कीमत पर बहुजन समाज पार्टी इस सीट को जीत ले। चुनाव जितवाने के लिए मायावती के 40 मंत्री मैदान में उतर चुके थे। फिर भी vijay mishra के होते हुए चुनाव में हार का डर कुछ ऐसा था कि मायावती पहले तो चाहती थी कि vijay mishra को अरेस्ट कर लिया जाए। हालांकि पुलिस भी पुराने कई मामलों में उसकी तलाश कर रही थी। vijay mishra के अनुसार मायावती चाहती थी कि उसे क्षेत्र के बाहुबली vijay mishra बहुजन समाज पार्टी के कैंडिडेट को सपोर्ट करें, लेकिन vijay mishra ने ऐसा करने से साफ साफ मना कर दिया। इसकी वजह से मायावती का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच गया। पुलिस पहले से ही vijay mishra को ढूंढ रही थी। मायावती ने पुलिस को सख्त आदेश दिया कि vijay mishra को किसी भी कीमत पर गिरफ्तार किया जाए। भदोही जिले में मुलायम सिंह यादव की रैली होनी थी। रैली में लोगों को इकट्ठा करने का काम vijay mishra और उसकी टीम को मिला हुआ था। vijay mishra अपनी पत्नी और बेटियों के समेत इस काम में जुट गया। इस रैली में उसने भारी भीड़ इकट्ठा की। मुलायम सिंह यादव अपने चौपर हेलीकॉप्टर से रैली में हिस्सा लेने के लिए पहुंचे, लेकिन इस समय पुलिस भी vijay mishra को गिरफ्तार करने के लिए पहुंची थी। पुलिस vijay mishra को गिरफ्तार करने का इंतजार कर रही थी। अचानक vijay mishra माइक पकड़ते हैं और अपनी पत्नी का नाम लेते हुए बोलते हैं कि अब रामलली का सुहाग आपके हाथ में है। यानी मुलायम सिंह को संबोधित करते हुए वो इतना कहते हैं। मुलायम सिंह इनका इशारा समझ जाते हैं और जब रैली खत्म होती है तो मुलायम सिंह खुद vijay mishra का हाथ पकड़ते हैं और उसके बाद कहते हैं कि किसकी हिम्मत है जो तुम्हें गिरफ्तार करेगा। वो उनका हाथ पकड़े हुए अपने साथ हेलीकॉप्टर तक लेकर जाते हैं, अपने हेलीकॉप्टर में बिठाते हैं और vijay mishra को लेकर उड़ जाते हैं। पुलिस के तमाम अधिकारी और कर्मचारी ये सारा नजारा देखते ही रह जाते हैं, जबकि vijay mishra पुलिस और लोगों के बीच अपना खेल खेल जाता है। यहाँ vijay mishra खुद को बचाने में तो कामयाब हो गया, लेकिन इसके बाद वो मायावती के निशाने पर आ गया।
इस इंसिडेंट के बाद vijay mishra पुलिस के साथ हाइड एंड सीक खेलता रहा। आगे चलकर vijay mishra का मुलायम सिंह से इस बात को लेकर झगड़ा हो गया कि मुलायम सिंह ने सपा में ऊंचे पदों पर यादवों को बैठा रखा है और vijay mishra को यादवों के अंडर में ही रहकर काम करना पड़ता है। मुलायम सिंह यादव ने सीधे सीधे vijay mishra को समाजवादी पार्टी से बाहर का रास्ता दिखा दिया। कालीन भैया पर हमारा ये वीडियो आगे भी जारी रहेगा, पर हमारे जिन साथियों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्रिप्शन का बटन दबाकर नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑन कर लीजिए। इससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिलता रहेगा। बाहुबली कालीन भैया कितने खतरनाक और बेरहम कांड कर सकते हैं, इसका अंदाजा आप इसी बात से लगा सकते हैं कि इन्होंने एक डीआईजी के सिक्योरिटी पर्सन को भी मौत के घाट उतार दिया। जानकारी के मुताबिक ये घटना 14 मई 2003 की सुबह 9 बजे की है, जब तत्कालीन डीआईजी के साथ सूर्यमणि मिश्रा उन्हें सुरक्षा दे रहे थे, लेकिन वो कालीन भैया के निशाने पर थे और कालीन भैया का निशाना अचूक निकला, जिसकी वजह से सूर्यमणि मिश्रा को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। इसके बाद की कहानी तो और भी खतरनाक और डराने वाली है। ये मामला जब अदालत की चौखट पर गया तो कालीन भैया के खिलाफ न कोई सबूत मिला और न ही कोई गवाह। इस मामले में वो साफ साफ बच गई। इसके अलावा vijay mishra पर उत्तर प्रदेश के सिटिंग मिनिस्टर पर जानलेवा हमला करने का भी आरोप लगा। ये घटना प्रयागराज की है। जुलाई 2010 में उत्तर प्रदेश की बहुजन समाज पार्टी की सरकार में तत्कालीन मंत्री नंद कुमार नंदी पर जानलेवा हमला हुआ। उन पर बम से हमला किया गया था और इस हमले को करवाने का इल्जाम vijay mishra पर लगा था। इस हमले में मिनिस्टर नंद कुमार नंदी बुरी तरह से घायल हो गए थे। उनके साथ चलने वाला एक सिक्योरिटी पर्सन भी इंजर्ड हो गया था और इसके साथ ही वहां मौजूद एक पत्रकार की मौके पर ही मौत हो गई थी। इस मामले की जब यूपी पुलिस जांच कर रही थी तो कालीन भैया को इसी मामले में जेल भी जाना पड़ा था, लेकिन पुलिस को इस मामले में कोई भी गवाह नहीं मिला, लिहाजा कालीन भैया इस बात में भी साफ साफ बचकर निकल गई। आपको बता दें कि कालीन भैया उर्फ vijay mishra पर 70 से अधिक मुकदमे दर्ज हैं, लेकिन इसके बावजूद vijay mishra bhadohi की ज्ञानपुर विधानसभा सीट से लगातार विधायक बना रहा। डेफिनेटली आपके दिमाग में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा कि आखिर जनता उसे क्यों वोट देती रही। तो आपको बता दें कि यह खेला भी सेंटिमेंट का है। जब जीत को लेकर vijay mishra से सवाल पूछा गया, उसने कहा कि लोग मुझे बाहुबली कहते हैं, लेकिन मैं बाहुबली नहीं बल्कि जनबली हूं। वो अक्सर लोगों के बीच धार्मिक आयोजन करता रहता था, नवरात्रि के व्रत रहता था, नवरात्रि के आयोजन कराता था, बड़े पैमाने पर भंडारी कराता था। इतना ही नहीं, वो मीडिया को भी अपने सपोर्ट में रखा करता था। कहते हैं कि जब वो मीडिया को भोजन कराया करता था तो उनके लिए वो अपने हाथ से सब्जी बनाया करता था। वो बड़े बड़े यज्ञ अनुष्ठान करता था, खुद भी उसमें शामिल होता था। वो इलाके में बाबा जी के नाम से फेमस था। अगर कोई अजनबी व्यक्ति उसके घर की तरफ जाता और पूछताछ करता तो लोग भी उसे बाबा जी कहकर ही बुलाते थे। लेकिन ये बाबा जी कितने बड़े गुरु घंटाल थे, इस बात का अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि फरारी के दौरान एक बार उसे पुलिस ने मध्य प्रदेश में ट्रेस कर लिया और जब उसे वहां से पकड़कर यूपी लाया जा रहा था तब पुलिस वालों की गाड़ियों के पीछे कम से कम 250 से 300 गाड़ियां चल रही थीं। यानी पुलिस अगर रास्ते में बाबा जी का एनकाउंटर करने के बारे में सोचे भी तो उसे अपने पीछे चल रही गाड़ियों के होने का एहसास रोक देता था। कालीन भैया और vijay mishra पर 70 से अधिक गंभीर अपराध दर्ज हैं। उसे दूसरे गैंग और गैंगस्टर का योजनाकार भी कहा जाता है। आरोपों के मुताबिक मुख्तार अंसारी के शूटर मुन्ना बजरंगी से भी उसके संबंध थे। उसे मुख्तार अंसारी गैंग का एक अहम रणनीतिकार माना जाता है। पूर्वांचल में अपराधियों का साथ देना, उनके संरक्षण करने के आरोप भी vijay mishra पर हैं। उस पर मुख्तार अंसारी के लोगों को गाजीपुर, वाराणसी और मिर्जापुर में संरक्षण देने का भी आरोप है। 2012 में यूपी में विधानसभा चुनाव थे और पुलिस vijay mishra की तलाश कर रही थी। vijay mishra सरेंडर करने का मन तो बना चुका था, मगर यूपी में सरेंडर करना खतरे से खाली नहीं था। इसीलिए उसने दाढ़ी बढ़ाई और दिल्ली पहुंच गया। वहां जब उसने सरेंडर कर दिया था, पुलिस को इस बात का एहसास हुआ कि यह तो vijay mishra है। उसने जेल से ही समाजवादी पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा और जीत हासिल की। vijay mishra की 5 बेटियां और एक बेटा है, जिसमें एक बेटी का नाम सीमा मिश्रा है। 2012 के चुनाव में उसने ही अपने पिता के चुनाव प्रचार की कमान संभाली थी। इसके बाद वो अपनी भी किस्मत आजमाना चाहती थी। ये इसी क्षेत्र में लोकसभा का चुनाव लड़ना चाहती थी। समाजवादी पार्टी के टिकट पर सीमा ने साल 2014 में लोकसभा का चुनाव लड़ा, लेकिन मोदी लहर के चलते उसे हार का सामना करना पड़ा। हालांकि फिर भी उसे 2 लाख से अधिक वोट प्राप्त हुए थे और वो तीसरे नंबर पर रही थी। इसी दौरान vijay mishra पर एक गायिका ने रेप का आरोप भी लगाया था। आपको बताते हैं कि जब उनकी बेटी का चुनाव प्रचार चल रहा था, इस दौरान उसने एक गायिका को बुलाया था और आरोपों के मुताबिक बंदूक की नोक पर न केवल उसका एक बार रेप किया, बल्कि vijay mishra अपनी मर्जी के मुताबिक जहां चाहता था उस गायिका को बुला लेता था और उसके साथ वक्त बिता लेता था। गायिका ने उसके ऊपर बलात्कार का आरोप लगाया, जिसके चलते पुलिस ने उसे साल 2020 में गिरफ्तार किया। साल 2022 में vijay mishra ने एक बार फिर जेल से पर्चा भरा और उसे लाइफ में पहली बार हार का सामना करना पड़ा। फिलहाल vijay mishra जेल में है। पुलिस उसके और उसके नेटवर्क के खिलाफ सख्त कार्रवाई कर रही है। बताया जाता है कि उसकी 84 करोड़ की अवैध संपत्ति शासन के पक्ष में जब्त की जा चुकी है। तो ये थी पूर्वांचल के कालीन भैया और vijay mishra की पूरी कहानी। उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। इसे लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।